So hi everyone, this is Jahbaz Tawfiq, first year MBBS, uh, Silchar Medical College, and this is my friend.
Hello friend, I am Waqas Ilahi, MBBS first year.
So आज हम लोग आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ लाए हैं। neet 2023 Assam में जब आपका कॉलेज में Admission होगा मेडिकल कॉलेज में, तब आपको वहाँ जाके कौन से कौन से documents चाहिए होंगे एंड कौन से कौन से documents लाइक आपको फॉर्म फिलअप करने होंगे, उसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं पूरी तरह। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस टॉपिक पर इस टॉपिक पर कोई भी वीडियो है ही नहीं पूरे यूट्यूब में जितना मैंने देखा है, लाइक आसाम के स्टेट के लिए तो नहीं है, मतलब कोई रेलेवेंट या मतलब उतना अच्छा वीडियो नहीं है। और हम लोग पूरी तरह से ये डिस्कस करने वाले हैं कि क्या क्या documents रिक्वायर्ड रहेंगे, राइट वकस?
हाँ, ये सब वीडियो आपको बहुत ज़रूरी है क्योंकि वहाँ पे आप जाओगे, वहाँ पे कंफ्यूज हो जाओगे कौन से documents लेके जाना है। और हम और हम लोग भी कंफ्यूज हुए थे कि क्या लेके जाना है, वहाँ पे बाद में टाइम लग जाता है।
डेफिनेटली मतलब सो लाइक जो जो वकस ने, मैं और वकस मिलके आपके लिए, लिए डिस्कस कर लेंगे। So without any further ado let's begin, let's dive into the video, alright. So अभी आप जैसे देख सकते हो जो पहला documents है वो मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ, पर फिर भी मैं बता देता हूँ। I think आपको मतलब विथ प्रूफ दिख जाएगा, because like ये कॉलेज का लाइक जो कॉलेज ने पोस्टर लगाया है कि लाइक मतलब हम जब वहाँ गए थे कॉलेज में Admission लेने लास्ट ईयर, सो उस वक्त कॉलेज का मतलब जो दरवाज़ा है उस पर ये लगा हुआ था, ऑलराइट। मतलब जैसे ये documents ही चाहिए होंगे हमारे कॉलेज के लिए, ये uh, हमारे कॉलेज के लिए था and this is for another college, another college of Assam पर आप देख सकते हो। सो मैं आप मैं, मैं आपको अगर पहले से बताऊँ कौन से कौन से documents आपको चाहिए होंगे, उससे पहले आप ये देख सकते हैं, students are required to submit one copy of each certificate with original copy and one copy to keep with them. So क्या है कि आपको एक ओरिजिनल कॉपी लाना होगा एंड uh, एक जेरोक्स कॉपी भी करवाना होगा। सो आप समझ ही सकते हो कि लाइक uh, आपको दो कॉपीज लाने होंगे। उसके बाद uh, जो पहला डॉक्यूमेंट है वो एनेक्सर वन है, डेफिनेटली एनेक्सर वन आपको पता है, ट्वेंटी ईयर्स ऑफ जो रेसिडेंसी का है। एनेक्सर टू है, उसके बाद क्लास सेवन से लेकर ट्वेल्व तक, class annexure three four five six seven till eight या नाइन टेन आप बोल सकते हो, जो भी रिक्वायर्ड है uh, आपके लिए। अगर आपको रिक्वायर्ड है तो रिक्वायर्ड है तब आप यूज़ करना, वरना नहीं है तो देन स्किप इट. उसके बाद नीट यूजी का एडमिट कार्ड, नीट यूजी का रैंक लेटर, रैंक लेटर मतलब स्कोर कार्ड, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद टेंथ का एडमिट कार्ड, उसके बाद वकस विल कंटिन्यू।
उसके बाद आपको चाहिए टेन का एडमिट कार्ड, टेन का मार्कशीट और पास सर्टिफिकेट। सिमिलरली आपको क्लास ट्वेल्व का मार्कशीट, एडमिट कार्ड और पास सर्टिफिकेट चाहिए। और उसके बाद वेरी इंपॉर्टेंट है आपका पीआरसी।
उसके बाद
पीआरसी उसका आप दो दो कॉपी जेरोक्स करके लेके जाना।
डेफिनेटली उसके बाद
उसके बाद आपका आपके जिस जो भी कैटेगरी के आप हो, अगर आप OBC कैटेगरी को तो उसका OBC का सर्टिफिकेट लेके जाना, और EWS के हो तो EWS का सर्टिफिकेट लेके जाना, अपना अपना रिलेवेंट कैटेगरी का सर्टिफिकेट है तो लेके जाना।
डेफिनेटली मतलब कास्ट सर्टिफिकेट आप लेके जाना, SC ST और बाकी सारे वो आपने आपको वकस ने बोल ही दिया है, PWD हो तो देन यू आप लेके जाना। अब एक मतलब मैंने ये दोनों साथ में क्यों रखा है, बिकॉज मैं आपको बताना चाहता था कि लाइक कभी किसी किसी कॉलेज में वो जो डिक्लेरेशन फॉर्म है ना पेरेंट्स गार्जियंस का, parents guardian declaration form, so कभी किसी कॉलेज में वो ले लेते हैं एंड कभी किसी कॉलेज में नहीं लेते हैं। सो लाइक, uh, uh, मतलब, सो आप ये बना के रखना, ऑलराइट। अगर ले लेते हैं then it's fair and fine, अगर नहीं लेते हैं देन, uh, आप अपने पास रख लेना, कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद अगर हम बात करें, सो ये, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये किसी ने इसके बारे में बात ही नहीं किया है, मतलब मैंने जितना तक देखा है, मैंने जितना तक रिसर्च किया है, सो आप ये अच्छे से देख लीजिएगा, वरना आपको वहाँ जाके काफ़ी कन्फ्यूजन होगा। अगर आप ये पहले से देख के जाते हो then you will be very, मतलब बहुत वहाँ जाके आपको सब सारे इन्फॉर्मेशन आपको पता होगा। So forms required during filling, forms to fill up in college during admission, वहाँ जाके, वहाँ जाके आपको कौन से फॉर्म फिलअप करने होंगे। सो, वहाँ जाके आपको पहले ही मतलब जो पहला फॉर्म होगा वो होगा Schedule 1 Application Form, वो आपको फिलअप करना होगा। ऑलराइट, Schedule 1 Application Form मैं आपको दिखा दूंगा कौन सा है, आपको वो पता ही होगा, डीएमई असम के वेबसाइट में वो रहता है पहले से ही। उसके बाद डिक्लेरेशन और स्क्रूटिनी फॉर्म, ये फॉर्म है, ये आपको फिलअप करना होगा। उसके बाद signature which was put during NEET 2023, so एक ऐसा मतलब फॉर्म रहेगा जिसमें आपको बस सिग्नेचर फिलअप करना है, काफ़ी सारे 3-4 सिग्नेचर आपको लिख कर देने होंगे, वो आपको फिलअप करना होगा। उसके बाद Medical Fitness Certificate आप बोल सकते हो, उसका एक नाम लिख दिया है, report of medical examination board, so वो आपको फिलअप, वो आपको मतलब लाइक करवाना होगा, कॉलेज में ही जाके करवाना होगा, आपको बाहर से नहीं करवाना है ये। उसके बाद हॉस्टल अलॉटमेंट फॉर्म और उसके बाद फोटोज़ के बारे में वकास विल टेल यू
और आपको क्या करना है कि बहुत सारा eight to twelve copies photos लेके जाना है, वहाँ पे जाके दौड़ना नहीं है, भागना नहीं है, पहले से ही रेडी रखना है एट टू ट्वेल्व कॉपीज़, वो भी डिफरेंट साइज़ का, ताकि जो भी कॉलेज जैसा भी साइज़ का मांगे आप, आप लोग वहाँ पे दे सकते हो। तो आप अलग अलग साइज़ के फ़ोटोज़ लेके जाना।
डेफिनेटली, एंड uh, वो लेटेस्ट फोटो होना चाहिए और सारे सेम फोटोज़ होने चाहिए। ऑलराइट, uh, जैसे वकास ने बताया, लाइक uh, आप लोग डिफरेंट साइजेस के फ़ोटोज़ लेके जाना। एंड अभी आप देख सकते हो कि लाइक काउंसलिंग का प्रोसेस काफ़ी डिफिकल्ट होता है, uh, जितना आपने NEET में मेहनत किया था उतना ही आपको मेहनत कुछ दिनों में करना पड़ रहा है। So like anything you want to say about this Waqas?
उससे भी तो ज़्यादा MBBS में डिफ़िकल्टीज होती है।
Definitely MBBS course ही एक like it's a tough course, but जो भी हो आपको लाइक आपको अच्छा लगेगा। And let's continue on the video. उसके बाद अगर हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में, सो uh, ये है Schedule 1 Application Form, alright, ये आपको फिलअप करना ही होगा। अगर आप पहले से फिलअप करके लेके आएंगे तब भी होगा, पर अगर आप उधर जाके फिलअप करेंगे तब भी होगा। सिंपल चीज़ है, नेम आपको लिखना है ब्लॉक लेटर्स में, कैपिटल लेटर्स में, फादर्स नेम मदर्स नेम लिखना है, फुल पोस्टल एड्रेस आपको लिखना है, जो आपको जो आपका आधार कार्ड में एड्रेस है वही आप लिख दीजिएगा। उसके बाद village, post office, pin code, district, state आप लिख दीजिएगा। यहाँ पर एक फ़ोटो भी लगा दीजिएगा, जो मैंने फ़ोटो का बारे में बताया बताया ही था, और फोटो पेस्ट करना है। And very important thing, you will have to take the glue, आप लेके जाइए और ग्लू लेके जाइए एंड सीजर्स लेके जाइए। ऑलराइट, ये सारी चीज़ें जब फ़ोटो लगाने में आपको काम आएंगी बहुत अच्छे से, और आपको बहुत सारे फ़ोटोज़ लगाने होंगे, इसीलिए आपको ये लेकर जाना बहुत अच्छा होगा आपके लिए। यहाँ पर आप सिग्नेचर मतलब लिख दीजिएगा, इधर आपको आई थिंक सिग्नेचर लिखना होगा, ये मतलब उतना अपडेटेड नहीं है, इसी जगह पर आपको सिग्नेचर करना होगा। और अगर आप मतलब अब मतलब आपका भी यही वाला यही वाला फॉर्म रहा देन बस यहाँ छोटे से आप सिग्नेचर कर देना। उसके बाद अगर हम बात करें आ, उसके बाद अगर हम बात करें, ये हो गया था टेलीफोन नंबर। आप टेलीफोन नंबर आप अगर आपके पास है देन आप लिख दीजिए, अगर नहीं है देन छोड़ दीजिए। मोबाइल नंबर आप दे दे दीजिएगा। ईमेल एड्रेस अगर आपके पास है, ईमेल एड्रेस फिलअप कर दीजिएगा। आपने जो नीट के फॉर्म फिलअप में जो मतलब किया था, एप्लीकेशन फॉर्म में भी जो किया था, काउंसलिंग के वक्त भी रजिस्ट्रेशन में जो किया था, वही वाला ईमेल एड्रेस आप दे दीजिएगा। सब जगह अगर आप सेम देंगे तभी जाके आपका अच्छा होगा, मैं ये बोल रहा हूँ। डिफरेंट डिफरेंट मत कीजिए, ऑलराइट, आपका दिक्कत हो जाएगा उसके बाद। उसके बाद अगर आप देखें नीट का रोल नंबर आप लिख दीजिएगा, नीट का स्कोर आप लिख दीजिएगा जितना आपको मिला था, नीट का अपेयरिंग सेंटर जो सेंटर आपका था बस उसका आई थिंक टाउन का नाम लिख दीजिए आप, वो बेटर होगा। वो वरना अगर आपको अगर पूरा नाम लिखना पड़े स्कूल का भी या सेंटर का भी, देन बस उधर जो स्टाफ रहेंगे उनसे आप पूछ लीजिएगा, हो जाएगा। नीट अपेयरिंग स्टेट, जो स्टेट आपका था मोस्ट प्रोबेबली आसाम ही होगा, सो आसाम में आप लिख दीजिएगा। अगर आपका दूसरा स्टेट है तब भी आप लिख दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद Waqas will continue with this.
और आपको मतलब वहाँ पे क्या फिलअप करना है कि आपका थर्टी फर्स्ट अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में जो भी एज होगा वो लिखना है। जैसे आप, आपका अगर एज होगा ट्वेंटी वन ईयर्स नाइन मंथ और फाइव डेज जो भी होगा ऐसे लिखना है। और उस, उसके बाद आपको परमानेंट एड्रेस लिखना पड़ेगा।
उसके बाद
आपका जो परमानेंट एड्रेस है जहाँ पे आपका पेरेंट्स का होम है वो लिखना है, क्योंकि आप लोग डिफरेंट डिफरेंट कोचिंग में पढ़ते हो वो सब नहीं लिखना है, परमानेंट एड्रेस लिखना है।
डेफिनेटली उसके बाद
उसके बाद अगर आपका आपके बॉडी में कुछ फिजिकल आइडेंटिफिकेशन मार्क है जो आपके नीट के फॉर्म के फिलअप करते समय भी लिखना लिखा होगा, अगर लिखा है तो वही लिखना है, अगर वहाँ पे नहीं लिखा है तो यहाँ पे भी नहीं लिखना है। और उसके बाद तो आपका नेशनलिटी ये सबको इंडियन है सबको पता है। उसका उसके बाद आपका स्टेट स्टेट क्या है, परमानेंट स्टेट क्या है, तो अगर आप तो स्टेट कोटा के हो तो आपको पता है असम के हो आप सबको। और उसके बाद आपका क्लास ट्वेल्व में जो रजिस्ट्रेशन किया था उस रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है उस उसमें।
डेफिनेटली आसाम ही होगा। एंड
और उसके बाद क्या है कि आप कौन से कैटेगरी के हो, अगर आप जनरल हो तो जनरल में टिक मार्क करना है, ई डब्ल्यू एस हो तो ई डब्ल्यू एस वाले में टिक मार्क करना, और जो भी आपका कैटेगरी हो वो उसमें टिक करना।
कैटेगरी डेफिनेटली अगर आप लाइक अगर आपका कैटेगरी जैसे OBC N OBC M OBC है और आपके पास सब कैटेगरीज भी है, देन आपको लाइक दो दो बॉक्सों में टिक करना होगा। जैसे ओबीसी एमओबीसी में भी आपको टिक कर दिया और उसके बाद अगर आपका कैटेगरी मोरान है देन आपने मोरान में भी टिक कर दिया। एंड अगर आपका स्पेशल कोटा है देन फिर भी लाइक जैसे कि आपका अगर कैटेगरी जनरल है then you have special quota, then अगर आपके पास एक्सट्रीमिस्ट वायलेंस का कोटा है देन यू टिक हियर. अगर आपके पास फ्रीडम फाइटर का कोटा है देन यू टिक हियर. मतलब आप समझ गए होंगे, स्पेशल कोटा है देन आपको दो जगहों में टिक करना होगा। अगर अगर आपके पास सब कैटेगरी है देन आपको दो जगह पर टिक करना होगा। और एक चीज़ जैसे परमानेंट होम एड्रेस आपको तभी लिखना है अगर ये आपका जो फुल पोस्टल एड्रेस है उसका डिफरेंट है। अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस डिफरेंट है एंड आपका परमानेंट एड्रेस डिफरेंट है तभी जाके आप ये फिलअप कीजिएगा। अगर दोनों सेम है देन बस ये फुल पोस्टल एड्रेस ही फिलअप कर दीजिएगा, उससे हो जाएगा। उसके बाद अगर हम बात करें कोर्स अलॉटेड की, सो कोर्स अलॉटेड अगर आपने बस MBBS ही चूज़ किया है देन MBBS चूज़ कर दीजिएगा। अगर आपने दोनों MBBS और बीडीएस चूज़ किया है देन दोनों मतलब दोनों चूज़ कर दीजिएगा। अगर आपने बस BDS भी चूज़ किया है देन आप दोनों को चूज़ कर दीजिएगा, ऑलराइट। उसके बाद आपका जो कॉलेज अलॉटेड है, जो जिस कॉलेज में आप एडमिशन लेने वाले हैं वो आप लिख दीजिएगा। उसके बाद डिटेल्स ऑफ एग्जामिनेशन पास्ट आप देख सकते हो, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ, अ, मतलब, अ, फिर भी आप, मैं आपको बता देता हूँ ताकि कन्फ्यूजन ना हो। आप एच एस एल सी और इक्विवेलेंट मतलब क्लास टेन, क्लास टेन का जो आपका, अ, like name of the university board, board है वो आप लिख दीजिएगा। अगर सेवा होगा या सी बी एस ई होगा जो भी आप लिख दीजिएगा। ट्वेल्थ में भी ये ट्वेल्थ का है, ये टेन का है, ऑलराइट। सो, अ, ट्वेल्थ का जो अगर आपका एस है तो ऐसे लिख दीजिए, अगर आपका सी बी एस ई है तो सी बी एस ई लिख दीजिए। उसके बाद, अ, कॉलेज का नाम, स्कूल का नाम, कॉलेज का नाम, उसके बाद स्टेट दोनों का मोस्ट प्रोबेबली आसाम होगा। उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग, मतलब आपका जो लाइक आपको जिस ईयर में आपको क्लास टेन से मतलब जो सर्टिफिकेट मिला था पास होने का वही ईयर आप लिख दीजिएगा। एंड ये ट्वेल्थ के लिए। उसके बाद first division, second division, third division आप इस, उस हिसाब से लिख दीजिएगा। उसके बाद परसेंटेज ऑफ मार्क्स आपके लाइक लिखा ही होगा, अगर आपका नहीं लिखा है देन बस आपका, अ, जो मार्क्स है वो आप, अ, लाइक, अम, प्लस करके डिवाइड करके आप परसेंटेज निकाल लीजिएगा और वो लिख दीजिएगा। ये सब लाइक आपने फॉर्म फिलअप के वक्त भी किया होगा, नीट के एप्लीकेशन फॉर्म, और अभी जो रजिस्ट्रेशन चल रहा है उस वक्त भी, उस वक्त भी आपने किया होगा। सो बस ध्यान रखिए कि जो भी आपने किया है सारे सेम हो, राइट। कोई मतलब, अ, कोई डिफरेंस ना आए, आप मतलब इधर मिस्टेक्स नहीं कर सकते, मिस्टेक मत कीजिए, मिस्टेक करने से दिक्कत हो जाएगा आपका। उसके बाद percentage of marks obtained, so आपको सब्जेक्ट वाइज मार्क लिखने होंगे, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स के, इंग्लिश के। सो इन चारों सब्जेक्ट के आपको लिखना होगा because these are like must subjects for NEET. And like theory marks, theory practical में आप समझ ही सकते हो, थ्योरी का हाँ, टोटल मतलब मैक्सिमम मार्क्स सेवेंटी होता है और प्रैक्टिकल का थर्टी होता है। सिमिलरली इन तीनों में भी, और इंग्लिश में हंड्रेड होता है, प्रैक्टिकल में जीरो मार्क्स होता है, या आप लिख दीजिए नील लिख दीजिएगा, मतलब कुछ भी नहीं मत लिखिएगा। उसके बाद जितना आपको मिला है वो आप लिख दीजिएगा। उसके बाद total marks in each subject, उसके बाद, अ, बस, अ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, पीसीबी में जो एग्रीगेट परसेंटेज मिला है वो आप कैलकुलेट करके लिख दीजिएगा। कुछ नहीं, आपको P plus C plus B का मार्क्स करना है, वो डिवाइडेड बाई थ्री करना है, वही आपका परसेंटेज हो जाएगा, इंटू हंड्रेड परसेंट डेफिनेटली। उसके बाद, अ, डिक्लेरेशन बाय कैंडिडेट, सो इधर आपको एक डिक्लेरेशन होगा। उसके बाद, अ, वकास
फॉर इंस्टेंस आपको क्या मिला, एस एम सी मिला, तो एस एम सी के सिलचर लिखना है वहाँ पे, जहाँ जहाँ पे हो जो कॉलेज मिला है उस वहाँ पे लिखना है। तो ये आप लोग पहले से फिलअप करके भी ले सकते हो, जाके भी लिख सकते हो। उसके बाद आपका फु-, फुल सिग्नेचर देना है, आपका फुल नेम लिखना है वहाँ पे।
डेफिनेटली, एंड जो, अ, जिस दिन का डेट होगा एडमिशन का वो भी आप लिख दीजिएगा। उसके बाद अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट की, अ, जो है, अ, डिक्लेरेशन और स्क्रूटिनी फॉर्म, सो ये हैंडराइटिंग के लिए चाहिए होता है, ये भी एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, इसके बारे में भी आपको पता नहीं होगा। सो लाइक, अ, अगर आपको पता है देन वेरी गुड, बट अगर आपको नहीं पता है देन आप देख लीजिए, कुछ ज़्यादा नहीं है, बस name of the candidate block letters में लिखिएगा, अच्छा होगा। अ, name of the father, mother, guardian, कोई भी एड्रेस आप लिख दीजिएगा जो, अ, आपका प्रेजेंट एड्रेस है, कॉन्टैक्ट फो-, अ, फ़ोन नंबर लिख दीजिएगा, NEET UG roll number, marks, state rank वो आप लिख दीजिएगा। स्टेट रैंक डेफिनेटली आपको रिवाइज स्टेट रैंक लिखना है, आपको वो प्रोविजनल स्टेट रैंक नहीं लिखना है। You have to write the revise state rank. Application form जब आपने रजिस्ट्रेशन में फिलअप किया था तब भी आपको रिवाइज्ड स्टेट रैंक भी, स्टेट रैंक ही आपको फिलअप करना है। उसके बाद अगर हम बात करें मार्क्स, आप मार्क्स तो मैं मार्क्स के बारे में ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ पहले ही, सो वही वाले आपको इधर भी लिखने हैं। And marks in H S L C आप देख सकते हो। उसके बाद प्रेफरेंस ऑफ MBBS और बीडीएस, तो पहले कौन कौन सा आपका प्रेफरेंस होगा वो आप देख लीजिए। नॉर्मली MBBS का फर्स्ट प्रेफरेंस होता है, बीडीएस का सेकंड प्रेफरेंस। उसके बाद आप प्रेफरेंस लिस्ट भर दीजिएगा। जैसे कि आप देख सकते हो इधर एक लाइक स्टूडेंट ने प्रेफरेंस लिस्ट भरा हुआ है, पहले G M C, A M C, J M C, L M C, T M C ऐसे दिया है, तो आपके हिसाब से आप भर सकते हो। जैसे मैंने लाइक आपको बताया था G M C, A M C और एस एम सी को ऐसे फर्स्ट, सेकंड और थर्ड प्रायोरिटी में इन, इन तीनों को रखने के लिए, because these are the old colleges. So आप वैसा भी कर सकते हो। आप मेरा प्रेफरेंस चॉइस फिलिंग ऑर्डर का वीडियो भी देख सकते हो, एकदम लेटेस्ट है, उसमें मैंने अच्छे से बताया है। और अगर आपको लाइक पहले से ही आपने डिसाइड करके रखा है कि आप किन फैक्टर्स के बेसिस पे आप चॉइस फिलिंग ऑर्डर करोगे, तो आप वो भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आप देख सकते हो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का मतलब आपका था या नहीं, वो आप येस कर दीजिएगा। और उनमें आपको ग्रेस मार्क्स मिला मिल के आपने पास किया, ये आप देख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ग्रेस मार्क्स मतलब आप समझ ही सकते हो, बस मतलब थोड़े के लिए आपने पास किया है वो वो, वो पूछ रहा है। उसके बाद जो बोर्ड आपका रहा, क्लास ट्वेल्व का जो बोर्ड है वो आप लिख दीजिएगा। कास्ट आप कर दीजिएगा टिक, जैसे मैं जैसे आप देख सकते हो अगर आपका O B C M O B C है एंड आपका एक और सब कैटेगरी है, देन आपको दोनों में टिक करना होगा, टी जी एल में भी टिक करना होगा। उसके बाद अगर स्टडीड फ्रॉम आसाम येस, उसके बाद इफ़ येस मतलब whether applicant studied from Assam yes होगा। If yes period of schooling, so period of schooling आप लिख दीजिएगा कहाँ से कहाँ, मतलब किस ईयर से किस ईयर तक। उसके बाद whether father mother serving outside Assam, so आप वो लिख दीजिएगा, अगर येस है तो येस वरना नो। परमानेंट रेसिडेंशियल स्टेटस, कौन से डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हो, कौन सा स्टेट में आप रहते हो। उसके बाद whether father mother is a state government employee, आप लिख दीजिएगा, अगर येस है तो येस, अगर नो है तो नो। उसके बाद सिग्नेचर, मतलब अगर कोई भी फादर या मदर में से कोई भी अगर मतलब गवर्नमेंट एम्प्लॉई हो तो आप लिख दीजिएगा। उसके बाद सिग्नेचर आप अपना खुद का दीजिएगा, फुल नेम भी आप लिख दीजिएगा। उसके बाद so about the hand writing एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो वाकस आपको बोल देगा।
हैंड राइटिंग में क्या होगा कि आपके ना वहाँ पे एक पैराग्राफ दिया होगा, उसको आपको लिखना पड़ेगा। वहाँ पे कहीं पे कॉमा होगा, कुछ कॉलन होगा, वो सबको आपको लिखना है। आपका जो नेचुरल हैंड राइटिंग है वैसे लिखना है, उसमें कुछ उतना डिफिकल्ट नहीं है।
हाँ, हैंड राइटिंग में कोई ऐसा डिफिकल्टी नहीं है, बस एक लंबा पैराग्राफ दिया होगा, आप बोल सकते हो, उसमें बस जो आपको जो आपको दिया होगा वही आपको अपने हैंड राइटिंग में लिखना है, वो आपका हैंड राइटिंग प्रूफ रहेगा कॉलेज के पास कि यही आपका हैंड राइटिंग है। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे कि आप देख सकते हो कि आ, हमने क्या किया था, सारे documents को मिला के लास्ट में हमने आ, मतलब जो ओरिजिनल documents है सो उनको हमें एक एन, बड़े से एनवेलप में हमें सबमिट करना पड़ता सारे स्टूडेंट्स को। सो ये यही एनवेलप था एंड इसमें मतलब लिखा था कि मतलब नेम ऑफ द कैंडिडेट लिखा था, आ, कौन से कोटे से आए हो, ए आई क्यू या स्टेट कोटा से, और like enclosure in original for MBBS admission. आप देख सकते हो कि मतलब ये एनक्लोजर था जिसमें मतलब आपको सबमिट करना होगा जो documents. सो ये वाले ये documents थे एंड ये gauhati medical college का था। सो वकास आपको documents के बारे में फिर से बता देगा।
वही जो documents पहले भी लिया था आपके, वहाँ पे नीट का एडमिट कार्ड, रैंक लेटर लेना लेके जाना है, प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर भी लेना जाना है और आपका मार्कशीट लेके जाना है। और आपको सेम क्लास टेन का एडमिट कार्ड, मार्कशीट्स और पास सर्टिफिकेट, क्लास ट्वेल्व का admit card, marksheet, pass certificate. और आपको आपका जो पीआरसी है उसको भी लेके जाना है। इसलिए मैंने बोला कि सबको आपको ओरिजिनल के साथ साथ आपको सबको आपको कि दो तीन प्रिंट, प्रिंट करके लेके जाना है।
ज़ेरॉक्स
अगर कलरिंग होगा तो अच्छा है, और जेरोक्स करके भी ले सकते हो। और, और कास्ट सर्टिफिकेट, आपका जो जो कास्ट है, जनरल है तो नहीं है तो अगर आप ई डब्ल्यू एस हो, ओ बी सी हो, PWD हो, जो भी है आपका वो लेके जाना है।
डेफिनेटली
और आपका और एक आपका प्रूफ लेके जाना है।
डेफिनेटली
वहाँ पे आप क्या लेके जा सकते हो, पैन कार्ड लेके जा सकते हो, आधार कार्ड लेके जा सकते हो, पासपोर्ट भी लेके जा सकते हो, बर्थ सर्टिफिकेट से भी हो जाएगा।
डेफिनेटली आप देख सकते हो कि मतलब लाइक सारी चीज़ें हमने मतलब बता दिए हैं आपको। एंड उसके बाद अगर आप देख सकते, हाँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ और सबका ये डाउट रहता है Medical Fitness Certificate के बारे में, सो इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। ये जो Medical Fitness Certificate होता है ये आप देख सकते हो, इसका नाम report of medical examination board है। सो ये आपको कराना होगा और ये एक ही चीज़ है कि ये आपको कॉलेज में जाके कराना होगा। जो कॉलेज के मतलब लाइक एक रूम रहेगा उसमें लाइक फैकल्टीज़ बैठे रहेंगे या प्रोफेसर आप बोल सकते हो, डॉक्टर्स है वो बैठे रहेंगे और वही आपका मतलब जो क्या बोलते हैं एग्जामिनेशन है वो कर देंगे एंड वो आपको उधर जाके ही कराना होगा, ये पहले से आप करा के नहीं जा सकते हो, राइट। सो कैंडिडेट का नाम आप, इधर आपको लिखा हुआ होगा एंड आप देख सकते हो सेशन लिखा हुआ है एंड कौन से कौन से एग्जामिनेशन आपको कराने होंगे आप देख सकते हो। आई का एग्जामिनेशन कराना होगा जिसमें जनरल विजन एंड अदर्स है। उसके बाद ई एन टी का कराना होगा, जनरल हियरिंग एंड अदर्स। इसमें आपको एक इंस्ट्रूमेंट लाइक मतलब ईयर के अंदर आप बोल सकते हो मतलब they will put and they will check. So eye में भी आप देख सकते हो कुछ चार्ट होंगे, जैसे इशिहारा चार्ट होगा या स्नेलन्स चार्ट होगा, वो आपको दिखाएंगे कि लाइक आपको लाइक आपका कोई विजन का प्रॉब्लम है कि या नहीं, वो मतलब वो निकालने के लिए। उसके बाद सर्जरी में आ, कुछ अगर ज़रूरत हुआ then they will do some test, general chest, abdomen, hernia, hydrocele and others का आप देख सकते हो। उसके बाद मेडिसिन में भी अगर उनको ज़रूरत हो, जैसे जो normal pulse, BP, weight, general जो है वो सब आपको दिखाएंगे, सीवीएस, एब्डोमेन, उनका भी अगर लाइक अगर आपका लाइक जो स्पिग्मोमैनोमीटर है उसमें आपका बीपी मेजर कर लेंगे। सो वो नॉर्मल चीज़ें हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको, मतलब कोई टेंशन नहीं लेना है, बस आप उधर चले जाइए, उधर आप जाके नॉर्मली बिहेव कीजिए और नॉर्मली जो वो इंस्ट्रक्ट करे करने के लिए वो कर दीजिए, सब कुछ आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। एंड ऑप्शन गाइनी के लिए मेल के लिए तो ये एप्लीकेबल नहीं है, बस female, only for the females, so उनको वो कराना होगा और उसमें भी कोई ज़्यादा दिक्कत कुछ नहीं होने वाला है। उसके बाद आप देख सकते हो ये आपका हो जाएगा Medical Fitness Certificate, यही है, कोई ज़्यादा दिक्कत का कोई बात नहीं है इसमें। उसके बाद हॉस्टल अलॉटमेंट फॉर्म, उसके बारे में वाकस आपको बता देगा,
हॉस्टल अलॉटमेंट फॉर्म में आपको, आपको कि अगर आपको हॉस्टल में लेना है कि या नहीं लेना है वो एक फॉर्म डिसाइड करना होगा।
वो आपको डिसाइड करना होगा।
और उसको डिसाइड कर, अगर आपको हॉस्टल लेना है तो वहाँ पे आप टिक मार्क करोगे, उसके बाद आप पेमेंट भी करोगे और आपको क्या करना पड़ेगा, एक सेल्फ अटेस्टेड कॉपी देना पड़ेगा अपना आधार कार्ड का। तो अपने आधार कार्ड का क्या करना कि दो तीन कॉपी करके लेके जाना, प्रिंट कर।
डेफिनेटली उधर आपको सेल्फ मतलब एक आपके आधार कार्ड में जेरोक्स, आधार कार्ड का जेरोक्स करके उसमें साइन करना होगा और उसे आपको देना होगा। और फॉर्म फिलअप नॉर्मल है, कोई भी दिक्कत नहीं है। फॉर्म फिलअप में जो नेम, Father's name, mother's name, address, phone number, यही सब है। और कोई मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब और फर्स्ट ईयर ये सब आपको लिखना होगा, और कोई मतलब ऐसा कोई ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है जो आपको पता नहीं होगा। एंड फीस के बारे में भी हम बात कर लेंगे अभी अभी, uh, कोई दिक्कत नहीं है, आप uh, बस बने रहिए। ऑलराइट, सो फीस के बारे में बात करते हैं, uh, बोलते ही आ गया। Admission फ़ीस उधर जाके आपको लाइक uh, दो या तीन कैटेगरीज के फीस होंगे, Admission फ़ीस, काउंसलिंग फ़ीस और हॉस्टल फीस। ऑलराइट, सो यही आपको देने होंगे। सो आप देख सकते हो ये gauhati medical college का है। सो इसमें क्या है, फीस में भी लाइक दो कैटेगरी होते हैं, government fees and non government fees, दोनों आपको एक साथ ही देना होगा, पर मैं आपको बस कैटेगरी बता रहा हूँ। सो MBBS के लिए जब Admission होगा उस वक्त गवर्नमेंट फीस टोटल रहेगा टू थाउजेंड फोर हंड्रेड और नॉन गवर्नमेंट फीस टोटल आप देख सकते हो फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रहेगा। ये ए आई क्यू के लिए है, ए आई क्यू और स्टेट में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, कभी कभी सेम ही रहता है, कभी कभी थाउजेंड या टू थाउजेंड रुपीज़ का ही डिफरेंस होता है। सो मैं मैं वो आप वो भी आपको मैं बता दूंगा, ठीक है। ऑलराइट, उसके बाद आप देख सकते हो total fees seventeen thousand nine hundred excluding hostel. Alright, ये काउंसलिंग फीस मिला के है, पर, पर वेट, ये काउंसलिंग फीस मिला के नहीं है, काउंसलिंग फीस मिला के, काउंसलिंग फीस अलग से वन थाउजेंड रुपीज़ रहेगा, जिसके बाद आप देख सकते हो इसमें प्लस वन थाउजेंड हो जाएगा, जिसका मतलब total fees equal to eighteen thousand nine hundred. आप देख सकते हो लास्ट ईयर हम लोगों से रुपीज़ एटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड लिया था हॉस्टल फीस छोड़ के, और हॉस्टल फीस जितना रहता है हॉस्टल फीस सिक्स थाउजेंड रुपीज़ रहता है। सो टोटल आप देख सकते हो टोटल फीस ट्वेंटी थ्री thousand nine hundred लिखा है, टोटल ट्वेंटी फोर thousand nine hundred रहेगा रुपीज़, एक second, so so rupees one thousand will be counselling fees आप बोल सकते हो। एंड uh, हाँ, काउंसलिंग फीस आप देख सकते हो इधर लिखा हुआ हुआ है काउंसलिंग फीस, एंड uh, इधर मैंने भी लिख दिया है, आप देख सकते हो टोटल फीस जो होगा वो नॉन हॉस्टलाइट्स के लिए seventeen thousand nine hundred to eighteen thousand nine hundred, मतलब काउंसलिंग फीस मिला के eighteen thousand nine hundred, grand total यही है। एंड टोटल अगर आप हॉस्टल का भी सिक्स थाउजेंड मिला लो तो total twenty four thousand nine hundred. So हमारे साथ क्या हुआ था, कभी कभी कॉलेजेस में क्या होता है, आसाम के कॉलेजेस में मैं बोल रहा हूँ, हॉस्टल उसी वक्त अलॉट कर देते हैं जब आप Admission के लिए जाते हो, और कभी कभी क्या होता है कि हॉस्टल खाली नहीं होते। ऑलराइट, सो हॉस्टल अलॉट नहीं हो पाता है उस वक्त ही, मतलब जब Admission के लिए आप जाते हो तो क्या होता है कि आपको बाद में हॉस्टल अलॉट किया जाता है, एंड उस उस वजह से आपको जो हॉस्टल का फीस है वो भी आपको बाद में देना होता है। सो, हम लोगों ने भी हॉस्टल, हम लोगों को हॉस्टल बाद में अलॉट किया गया था और हम लोगों ने हॉस्टल बाद में मिला था, सो हम लोगों ने हॉस्टल का फीस भी बाद में दिया था। कुछ कॉलेजेस में पहले उन लोगों को मिल गया था because hostel खाली थे और उन लोगों ने उधर ही मतलब पेमेंट कर दिया था। सो आप, सो आप मान के चलिए कि आप ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ लेके ही जाइए, आपका उससे काम हो जाएगा मोस्ट प्रोबेबली। उसके बाद पेमेंट का मेथड जो है, सो पेमेंट का मेथड क्या था कि जो आप बोल सकते हो काउंसलिंग फीस था वो कैश के कैश के हिसाब से लिया गया था। एंड वकस
और और आप कार्ड में और आपका जो हॉस्टल बाकी जो फीसेस है आप कार्ड में दे सकते हो।
सो, आप देख सकते हो कि मतलब आप अगर कैश लेके जाएंगे तब भी एक्सेप्ट होगा, पर आ, मतलब प्रीफर्ड यही रहेगा कि आप कैश में रुपीज़ वन थाउजेंड लेके जाए और कुछ और अमाउंट लेके चले जाइए, एंड कार्ड में आप रुपीज़ एटीन ट्वेंटी के लेके चले जाइए, बिकॉज Eighteen point nine K will be like the आप बोल सकते हो council total admission fees plus बाकी सारे फीस एंड हॉस्टल फीस अगर आपसे ले ले then it will be like around twenty four point nine K आप बोल सकते हो। सो, वही बात है, हम लोगों से ऐसे ही लिया था। सो हम आप मतलब बस मैं यही बोल रहा हूँ, बाकी कॉलेजेस में भी काइंड ऑफ यही हुआ था। कार्ड में पेमेंट्स लिया था rupees eighteen point nine K and बाकी कैश में लिया था रुपीज़ वन थाउजेंड। सो वही बात है and this is all about this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा और यही इस टाइप के वीडियो चाहिए then please subscribe to my channel. जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, मोटिवेशन मिलता है। एंड आप if you have any query you can ask me, मतलब कोई भी डाउट हो, कोई भी कॉलेज रिलेटेड कुछ भी पूछना हो, कॉन्टैक्ट करना हो, देन यू कैन मतलब मैसेज में, मतलब आप डीएम कर सकते हो मुझे on Instagram at the rate Jahbaz Tawfiq. This is my Instagram handle. And ये मैंने Telegram Channel भी आप ज्वाइन कर सकते हो, उसमें वीडियो जब भी आएगा आपको तुरंत पता चल जाएगा और उसमें दूसरे लोग भी है, आप Discussion कर सकते हो कि लाइक आपके like regarding anything regarding MBBS and anything regarding NEET आप बोल सकते हो at the rate Jahbaz Tawfiq one. Telegram channel join कर लीजिए, आपको बस वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल जाएगा, कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होगा, वही बात है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या आप सर्च भी कर सकते हो। And also subscribe to my friends channel Waqas Elahi. Waqas ने भी काफ़ी मेहनत किया है ये इस वीडियो वीडियो को मतलब बनाने के लिए एंड इस वीडियो को पॉसिबल करने के लिए। ऑलमोस्ट रिसर्च वर्क वक्कस ने किया है, so thank you Waqas.
और आप लोग मेरा चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, वहाँ पे मैं बहुत सारा कंटेंट दूंगा और MBBS के बारे में भी कंटेंट देते रहूँगा, MBBS में क्या पढ़ना है।
So this is all about this video, thank you and have a nice day.